Question number one, so that in a right angled triangle the hypotenuse is the longest side. देखो ये हमने एक Triangle लिया है A B C, angle A right angle है, राइट एंगल का मतलब होता है 90 डिग्री, तो एंगल ए पर 90 डिग्री बन रहा है। अब आपने राइट एंगल Triangle की प्रॉपर्टीज पढ़ी है कि जो एंगल राइट एंगल है बाकी बची हुई दो एंगल्स उससे छोटे होंगे। जैसे बी जो होगा वो 90 डिग्री से छोटा होगा, सी जो होगा वो भी 90 डिग्री से छोटा होगा, ऐसा प्रॉपर्टी होता है। तो यहाँ पर हमने ऐसा Triangle लिया है जिसका एंगल ए जो है वो 90 डिग्री है, ठीक, एंगल ए क्या है, 90 डिग्री है। तो हमें ये प्रूव करना है कि जो एंगल ए के सामने वाली साइड बीसी है वो लॉन्गेस्ट साइड है। क्यों? क्योंकि बोला है hypotenuse. अब मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूं। जैसे मान लो ये कोई राइट एंगल Triangle है, अब यहाँ पर 90 डिग्री है, तो 90 डिग्री के अपोजिट में जो साइड होती है ना उसको hypotenuse बोलते हैं, ठीक है। 90 डिग्री के जो अपोजिट में साइड होती है उसको क्या बोलते हैं, hypotenuse. तो कुल मिला जुला करके हमको बीसी को लॉन्गेस्ट साइड प्रूव करना है। क्या प्रूव करना है? BC is longest side, यही हमें क्या करना है, प्रूव करना है, ठीक है। तो मुझे लगता है आपको क्वेश्चन का मतलब समझ में आ गया। चलिए शुरू करते हैं। Solution, let triangle ABC is right angled at angle A. So angle A is greater than angle C, ठीक है। चूंकि एंगल 90 डिग्री है और एक राइट एंगल Triangle है तो यही एंगल सबसे बड़ा होगा, ये एंगल बी से भी बड़ा होगा और ये एंगल सी से भी बड़ा होगा। तो यहाँ पर हमने लिखा है angle A is greater than angle C, ये ग्रेटर देन का सिंबल है, and angle A is greater than angle B, okay. अच्छा, अगर एंगल ए ग्रेटर है एंगल सी से तो एंगल ए के अपोजिट में जो साइड होगी वो होगी बी सी, और एंगल सी के अपोजिट में जो साइड होगी वो होगी ए बी। तो B C is greater than A B, यहां पर क्या हो जाएगा, B C is greater than A B. फिर एंड एंगल ए के अपोजिट में कौन सी साइड है, एंगल ए के अपोजिट में देखो ये हमारा एंगल ए है और इसके अपोजिट में ये बी सी साइड है, तो ये हो जाएगा बी सी, ठीक। एंगल बी यहां पर है और एंगल बी के अपोजिट में ये वाला साइड है ए सी, तो B C is greater than A C. तो इसका रीजन हो जाएगा, देखो आपकी बुक में एक थ्योरम दिया है, थ्योरम 7.6, तो थ्योरम 7.6 ही इसका रीजन होगा। यहाँ पर रीजन हो जाएगा Because side opposite to greater angle is longer. देखो मतलब कि वो साइड जो ग्रेटर एंगल के सामने है वो लॉन्गर होगा। तो यहाँ पर एंगल ए ग्रेटर एंगल है और इसके अपोजिट में जो साइड है बीसी वह लॉन्गर होगी, बड़ी होगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं देखो BC is greater than AB, BC is greater than AC, इसमें भी बीसी बड़ा है और इसमें भी बीसी बड़ा है, तो बीसी क्या हो जाएगा, बीसी हो जाएगा longest side. So BC is longest side. लेकिन बीसी क्या है, बीसी ही हमारा hypotenuse है, यही हमारा क्या है, hypotenuse है। तो हम फाइनली आंसर राइट कर सकते हैं, therefore hypotenuse BC is the longest side. और ये हमें प्रूव करना था, हमने प्रूव कर दिया, ठीक है। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर सकते हो या video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।